Hello students, welcome to our channel Mukeshkashyap। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इंग्लिश के हमारा इस सीरीज चल रही है, जिस सीरीज के अंदर हम स्टार्टिंग से आप लोगों के लिए इंग्लिश सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। और अगर आप सभी रेगुलर इसी चैनल पर लगातार ये सारी वीडियोस देखते हैं तो I promise आप अच्छी तरीके से इंग्लिश लिखना और बोलना सीख जाएंगे। ये हमारी वीडियो का सेकेंड डे है। आपको अगर फर्स्ट डे आप देख रहे हैं तो इससे पहले आप पहले दिन की वीडियो देख सकते हैं, चाहे इसके बाद देख लीजिए। तो इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं अपने कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स जिनकी आपको यूज़ हमेशा इंग्लिश के अंदर करना होता है। तो स्टार्ट से पहले हम वर्ड देखते हैं my, your, our, his, her, their, its, और इनके साथ में कुछ वर्ड्स होते हैं mine, yours, ours, his, her, hers, theirs और इट्स। अब ये दो तरीके के वर्ड्स हैं, समझ लेते हैं। माई, माई का जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो होता है माई, माइन मीन्स माइन, ठीक है। ये दो वर्ड्स आ गए। इन दोनों वर्ड्सों का मीन्स होता है मेरा। दोनों वर्ड्स का मीन्स क्या होता है? मेरा। अब इसके बारे में थोड़ा सा डीपली समझेंगे कि ये दोनों वर्ड का अगर मतलब मेरा ही है तो हमने दो वर्ड यूज क्यों किए। दो वर्ड यूज इसलिए किए कि अगर हम मेरा शब्द का प्रयोग कर रहे हैं किसी और व्यक्ति के लिए तब माई यूज करेंगे, ठीक है ना। और अगर अपने आप के लिए यूज कर रहे हैं तो माइन यूज करेंगे। समझ लेते हैं थोड़े से एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग। पहला एग्जाम्पल माई के लिए, this is my pen, यह मेरा पेन है। This is my pen, यह मेरा पेन है। क्लियर। यहां पर क्या होता है कि जब my word का यूज होता है इसके बाद में हम कोई ना कोई नाउन का यूज करते हैं। जब हम क्या करेंगे, माई करेंगे, योर करेंगे, our, his, her, their, its, इनके तुरंत बाद हमें कोई ना कोई नाउन का यूज किया जाता है, ठीक है। अब यही बात आ जाती है, लागू होती है जब मैं अपने आप के लिए बोल रहा हूं, अपने लिए बात करूंगा तब वो क्या होगा, this is, this pen is mine, this pen is mine, यह मेरा पेन है, यह मेरा पेन है। समझ लीजिए, this is my pen, यह मेरा पेन है। This pen is mine, ये मेरा है। क्या है? ये मेरा है। आप इसको अगर यूज करना चाहें तो हम this is mine इतना भी लिख सकते हैं। इसका मीन्स हम यहां पर पेन को गायब कर देंगे अगर, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। This is mine, यह मेरा है। समझ में आई? नेक्स्ट देख लेते हैं, ये क्या होता है? इटसेल्फ अपने बारे में बात कर रहा है, खुद के बारे में। और इनके अंदर एक चीज और होती है कि यहां पर एस लगा हुआ होता है लास्ट में, देखो एस एस, यहां पर एस मौजूद है ही, एस एस और एस, ये एस लास्ट में लगा हुआ होता है। योर्स, योर सॉरी योर है, योर मीन्स क्या होता है? तुम्हारा या आपका। योर्स, योर्स मीन्स क्या हो गया, इसकी जो प्रोनाउंसिएशन है योर्स है, और इसका भी मतलब होता है तुम्हारा या आपका। इसे देख लेते हैं, इज दिस योर पेन, क्या, दिस मीन्स यह है, योर मीन तुम्हारा, पेन मीन्स पेन, क्या यह पेन तुम्हारा है? तो इसको अगर अपने आप के बारे में बोलेंगे तो इज दिस पेन योर्स, क्या यह पेन तुम्हारा है, ठीक है ना, बात आ रही समझ में। नेक्स्ट देख लेते हैं अवर, इसकी जो प्रोनाउंसिएशन है वह है अवर, ठीक, इसका मीन्स होता है हमारा। और जब इटसेल्फ अपने लिए बोलेंगे, जब प्रोनाउन के रूप में इसको प्रयोग करते हैं तब क्या होता है? अवर्स, अवर्स, ठीक है ना। इसका देख लेते हैं example, she is our sister, she is our sister, वह हमारी बहन है, वह हमारी बहन है। और she is a sister of yours, कि अब ये चीज देख लेंगे ध्यान से कि जब भी हम अपनी के लिए बात करेंगे तो she is a sister of yours, ऐसे बात करेंगे। She is a father of yours, sorry she is a mother of yours, he is the father of yours, इस तरीके से बात करेंगे, ठीक है ना, क्लियर। नेक्स्ट देख लेते हैं हिज, यानी कि हिज, हिज नहीं his. This is his pen, यह उसका पेन है। और उसका वर्ड ये हिज जो होता है लड़के के लिए यूज होता है, यहां पर हिज में एस ऑलरेडी मौजूद होता है इसलिए हिज का हिज ही रहता है, इसमें एस नहीं लगाते क्योंकि एस इसके अंदर पहले से मौजूद है। तो दिस पेन इज हिज, यह उसका पेन है, क्लियर। नेक्स्ट देख लेते हैं हर। हर, हर मीन्स होता है उसकी, ये लड़की के लिए प्रयोग होता है। और जब इसे प्रोनाउन के रूप में प्रयोग करेंगे तो प्रोनाउन के रूप में प्रयोग करते हुए हर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हर्स। अब इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं, दिस इज हर पेन, यह उसका पेन है। और जब इसे प्रोनाउन के रूप में प्रयोग करेंगे तो दिस पेन इज हर्स, ये अपने आप के लिए बोला जाता है, ठीक है। देयर, देयर का मतलब होता है उनका, यानी कि और प्रोनाउन के रूप में होता है देयर्स, देयर्स। अब इसका जब यूज करेंगे it's their fault, it's means यह, देयर्स मीन्स उसका, फॉल्ट मीन्स होता है कमी, फॉल्ट मीन्स होता है गलती, यह उसकी गलती है, यह उसका गलत किया है, मतलब यह उसका गलती है, यहां पर उसकी गलती है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, देयर्स के रूप में जब हम प्रोनाउन के रूप में प्रयोग करेंगे, द फॉल्ट is theirs, ये फॉल्ट उसी का है, ये फॉल्ट, ये जो कमी है ये उसी की कमी है, ठीक है। नेक्स्ट होता है इट्स, ठीक है, इसका मतलब होता है इसका, इट्स, इट्स, ठीक है। अब एक चीज का ध्यान रखेंगे, जो इट्स वर्ड होता है वो एक न, आपका निर्जीव वस्तुओं के लिए होता है। किस चीज के लिए होता है? निर्जीव वस्तुओं के लिए या फिर जानवरों के लिए होता है, जानवरों के लिए, ठीक है ना। इसका प्रोनाउन के रूप में कोई भी प्रयोग नहीं किया जाता। इसका ओनली क्या होता है, आप केवल और केवल नाउन के रूप में ही प्रयोग करते हैं। जैसे कि look at its body, look at its body, look means देखो, एट इट्स बॉडी इसकी बॉडी को। अब ये बॉडी जो है वो किसी बाइक की हो सकती है कि हमारे सामने कोई अच्छी सी बाइक जा रही है, उसकी बॉडी अगर नया डिजाइन आया है तो उसके लिए हम क्या बोलेंगे, लुक एट इट्स बॉडी, कितनी अच्छी बॉडी है, इसकी बॉडी को देखो। समझ पा रहे हैं आप? अगर ये चीज समझ में आई है तो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट देखते हैं हम कुछ वर्ड्स जो कि यूज में आते हैं, जैसे है एलोन, ठीक है ना, इसे बोलते हैं एलोन, नहीं बोलते अलोन। क्या बोलेंगे इसे? अलोन। इसका मतलब होता है अकेला या अकेली, ठीक है। इसका प्रयोग देखते हैं, जैसे हम बोलते हैं लीव मी अलोन, मुझे अकेला छोड़ दो, लीव मी अलोन, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं जस्ट, इसका प्रोनाउंसिएशन होता है जस्ट, अर्थ होता है इसका अभी अभी या बस अभी, ठीक है, अभी अभी या बस अभी। जैसे इसको देखते हैं जस्ट कमिंग, अभी अभी आ रहा हूं या मैं अभी अभी आ रहा हूं, ठीक है ना, या बोल सकते हैं इसको बस अभी आ रहा हूं, ठीक है। हमने कहा कि आ जाओ, जस्ट कमिंग, अभी आ रहा हूं, ठीक है ना, क्लियर। नेक्स्ट ऑनली, इसका प्रोनाउंसिएशन है ऑनली, अर्थ होता है सिर्फ या फिर केवल। जैसे इसका एक देख लेते हैं example, it's only a scratch. It's means यह, ओनली मीन्स केवल या फिर सिर्फ, आ मीन्स एक, स्क्रैच मीन्स होता है मतलब स्क्रैच मीन्स होता है खरोंच। क्या होती है? खरोंच। यह केवल एक खरोंच है या केवल एक खरोंच है, यह केवल एक खरोंच है। किसी गाड़ी को अगर हम सेल कर रहे हैं तो बोलेंगे केवल एक खरोंच है, ठीक है ना, ओके।
बोथ, प्रोनाउंसिएशन बोथ, अर्थ होता है इसका दोनों। अब इसे देखते हैं, बोथ आर कमिंग, दोनों आ रहे हैं। क्या हो जाएगा? दोनों आ रहे हैं। नेक्स्ट देखते हैं स्टिल, क्या है इसका? स्टिल, स्टिल अभी भी या फिर अब भी या फिर अभी भी, ये दो इसके अर्थ होते हैं। जैसे I am still hungry, मैं अभी भी भूखा हूं। I am still hungry means मैं अभी भी भूखा हूं। खाना खाया है लेकिन मैं अभी भी भूखा हूं, तब क्या बोलेंगे? I still hungry. With, with means होता है के साथ। I I live with you, मैं तुम्हारे साथ रहता हूं, मैं तुम्हारे साथ रहता हूं, तो क्या आ जाएगा यहां पर? विद का मतलब साथ। नेक्स्ट देखते हैं लेटर, लेटर, ठीक है, लेटर बाद में, see you later. See means होता है देखना और सी मीन्स होता है मिलना भी होता है। सी you later means बाद में मिलते हैं, बाद में मिलते हैं। विद आउट, विदाउट के बिना होता है इसका अर्थ या के बगैर। जैसे I can not live without you, मैं तुम्हारे बिना, के बिना यानी कि तुम्हारे बिना नहीं रह सकता, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। तो इसका अर्थ क्या होगा विदाउट का? के बिना या के बगैर, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता या मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। नाउ, नाउ इसका प्रोनाउंसिएशन होता है नाउ, अब होता है अर्थ या फिर होता है अभी। देखेंगे I am not hungry now, मैं अब, now means अब या फिर अभी, मैं अभी या फिर अब भूखा नहीं हूं, मैं खाना खा चुका हूं अब भूखा नहीं हूं या मैं अभी भूखा नहीं हूं, ठीक है। सो, सो इसका हो गया प्रोनाउंसिएशन, इसका अर्थ होता है इसलिए या फिर तो, इतना या बहुत, ठीक है। तो he is so weak that he can not walk, कि वह इतना कमजोर है, वह इतना कमजोर है कि वह दौड़ नहीं सकता। वॉक मीन्स चल नहीं सकता, दौड़ना मतलब रन होता है, यहाँ पर क्या वॉक मीन्स चलना, कि वह चल नहीं सकता, इतना ज्यादा कमजोर है। नेक्स्ट देखते हैं then, then तब होता है इसका अर्थ, फिर होता है उसके बाद, ठीक है, ये इनके अर्थ लिए जाते हैं। जैसे I learn first, मैं पहले पढ़ूंगा।
देन आई अंडरस्टैंड, तब मैं समझ पाऊंगा या तब मैं समझूंगा। ठीक है, पहले मैं पढ़ूंगा उसके बाद समझूंगा। होप सो आपको ये सारे के सारे वर्ड्स सही से समझ में आ चुके होंगे, और अगर नहीं आए हैं तो आप इनका डेली प्रैक्टिस कीजिए और इनको दोबारा से वीडियो को रिमाइंड करके, रिवाइंड करके देखिए और उसमें जाकर फिर दोबारा से आप इनकी प्रैक्टिस कीजिए। आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने सभी दोस्तों के अंदर ये वीडियो शेयर कर दीजिए। थैंक्स।